अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो करेक्टरिस्टिक ऑफ कैटलिस्ट, ठीक है। चैप्टर नंबर 11 पढ़ रहे थे, chemical kinetics FSc part 1। इसमें हमने करेक्ट कैटलिस्ट की खसूसियात पढ़नी है कि कैटलिस्ट की कौन कौन सी क्या होती हैं, करेक्टरिस्टिक होती हैं। कैटलिस्ट, इससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड की उसमें कैटलिस्ट का मैंने बताया ऐसा सब्सटेंस जो कि रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन को क्या करता है, आल्टर करता है, चेंज करता है, ठीक है। और जिस प्रोसेस में ये कैटलिस्ट यूज़ हो रहा होता है उसे हम कैटालिसिस कहते हैं, ठीक है। होमोजीनियस कैटालिसिस का बताया था जिसमें रिएक्टेंट और कैटलिस्ट सेम फेज़ में हो, लाइक रिएक्टेंट अगर लिक्विड फेज़ में है तो कैटलिस्ट भी लिक्विड में हो, तो that is called homogeneous catalysis. और अगर रिएक्टेंट और कैटलिस्ट डिफरेंट फेज़ में है, लाइक के रिएक्टेंट लिक्विड में और कैटलिस्ट सॉलिड है, तो क्या होगा, ये हेट्रोजीनियस कैटालिसिस होगा, ठीक है। आज हमने जो पढ़ना है वो करेक्टरिस्टिक ऑफ कैटलिस्ट है। दी कैटलिस्ट की पहली जो करेक्टरिस्टिक है, ये जो कैटलिस्ट होता है वो अपने मैस को और केमिकल कंपोजिशन को चेंज नहीं करता, बट उसकी फिज़िकल जो स्टेट होती है वो चेंज हो जाती है, ठीक है। देखो पोटाशियम क्लोरेट है, उसका रिएक्शन हुआ मैंगनीज ऑक्साइड की फॉर्म में। ऑक्साइड यहाँ पे क्या है, कैटलिस्ट है, ठीक है। मैंगनीज ऑक्साइड जो सा है वो स्टार्ट में चीनी की तरह ग्रैन्यूल्स की फॉर्म में हम यूज़ करते हैं, लेकिन at the end of reaction ये क्या होता है, पाउडर बना होता है, ठीक है। इसकी जो फिज़िकल स्टेट होती है वो क्या हो जाती है, चेंज होता है। अब सेकंड जो करेक्टरिस्टिक है, कैटलिस्ट स्मॉल क्वांटिटी में यूज़ हो जाता है, होता है। लाइक देखो, अगर हमने decomposition of H two O two की हाइड्रोजन परऑक्साइड की डिकम्पोजिशन करनी है, ठीक है, हाइड्रोजन परऑक्साइड की, तो सिर्फ एक ग्राम ऑफ प्लाटिनम हम यूज़ करें तो वो सफिशेंट होता है हज़ार litre of H two O two की डिकम्पोजिशन में, ठीक है। अब देखो कैटलिस्ट अफेक्टिव होता है in finely divided form. Finally divided form यानी पाउडर्ड फॉर्म में वो क्या होता है, ज़्यादा इफेक्टिव होता है। जिस तरह हाइड्रोजिनेशन ऑफ वेजिटेबल ऑयल में हम फाइनली डिवाइडेड निकल यूज़ करते हैं इस कैटलिस्ट। कैटलिस्ट हमारी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट या equilibrium concentration of a reversible reaction को अफेक्ट नहीं करता, लेकिन ये टाइम को रिड्यूस करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी रिएक्शन इक्विलिब्रियम को क्या कर ले, इस्टेब्लिश कर ले, अटेन कर ले। इसी तरह कैटलिस्ट की एक और जो है खसूसियात है कि कैटलिस्ट रिएक्शन को स्टार्ट नहीं करता। किन रिएक्शंस को स्टार्ट नहीं करता जो फिजिबल ना हो थर्मोडायनमिकली। It's mean catalyst का कोई अफेक्ट नहीं होता इंथैल्पी ऑफ रिएक्शन पे। Enthalpy mean heat change of reaction पे। आपने सेवन चैप्टर में ये पढ़ा है थर्मोडायनामिक में। एंथैल्पी क्या होती है? हीट चेंज को कहते हैं। कैटलिस्ट का जो एक्शन होता है वो स्पेसिफिक होता है। It's mean कि कैटलिस्ट कैटलाइज करता है उन रिएक्शन को, यानी कि देखो a catalyst catalyze one reaction but not another. एक कैटलिस्ट किसी एक रिएक्शन के लिए क्या होता है, सूटेबल होता है और दूसरे रिएक्शन के लिए वो सूटेबल नहीं होता। वो एक रिएक्शन को एट अ टाइम कैटलाइज करता है, दूसरे रिएक्शन को नहीं करता। क्यों नहीं करता? कुछ रिएक्शन के लिए कुछ कैटलिस्ट सूटेबल होते हैं, कुछ रिएक्शन के लिए कुछ कैटलिस्ट सूटेबल होते हैं। ठीक है। A same reaction give different product by use of different catalyst. अगर हम एक ही रिएक्शन करवाएं, वहाँ पे कैटलिस्ट डिफरेंट यूज़ करें तो हमारे पास डिफरेंट प्रोडक्ट बनते हैं। लाइक फॉर्मल्डिहाइड का A L two O aluminium oxide की फॉर्म में, A L two O three की फॉर्म में देखो एक वाटर बन रहा और एक कार्बन मोनोऑक्साइड बन रही। इसी तरह फॉर्मल्डी सॉरी फॉर्मल्डिहाइड नहीं है, ये फॉर्मिक एसिड है। फॉर्मिक एसिड का रिएक्शन कॉपर की प्रेजेंस में देखो तो हाइड्रोजन बनी और साथ कार्बन डाइऑक्साइड बनी। इसी तरह अगला क्या है, role of catalyst is affected by temperature. जैसे जैसे हम टेम्परेचर को चेंज करेंगे तो कैटलिस्ट की जो रोल है वो भी क्या होगा, चेंज होगा। Like colloidal platinum coagulate with, यानी ये पिपिटीज में क्या हो जाएगा, प्लाटिनम कन्वर्ट हो जाएगा, कोagulate हो जाएगा with rise in temperature. So its catalytic power क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट क्या है, आठवां जो करेक्टरिस्टिक है, इफ अगर some foreign substance like impurity अगर कैटलिस्ट में आ जाए तो वो कैटलिस्ट को क्या कर देता है, इनइफेक्टिव कर देता है। क्या कर देता है, इनइफेक्टिव। तो that are called poisoning of catalyst. अब जो फॉरेन सब्सटेंस होगा वो उसे हम क्या कहेंगे, पॉइजन कहेंगे। पॉइजनिंग ऑफ कैटलिस्ट टेम्परेरी भी हो सकती है और परमानेंट भी हो सकती है। In permanent catalyst react chemically with poison, यानी जो परमानेंट पॉइजनिंग होती है उसमें केमिकली कैटलिस्ट क्या कर जाता है, वो जहर के साथ रिएक्ट कर जाता है। इसकी एग्जांपल क्या है, decomposition of H two O two. Hydrogen peroxide में जो प्लाटिनम हम यूज़ करते हैं अगर स्मॉल अमाउंट ऑफ उसमें एच सी एल आ जाए तो प्लाटिनम बिकम इनइफेक्टिव। इसी तरह एस ओ थ्री जो कंटेक्ट प्रोसेस है वहाँ पे जो हम platinum as a catalyst use कर रहे हैं, अगर वहाँ पे स्मॉल अमाउंट ऑफ आर्सेनिक आ जाए एज इम्प्योरिटी तो वो भी प्लाटिनम को क्या कर देता है, इनइफेक्टिव कर देता है। ये कुछ करेक्टरिस्टिक हमने पढ़े कि केमिकली कैटलिस्ट अपनी कंपोजिशन को चेंज नहीं करता बल्कि फिज़िकल में चेंज होता है। सेकंड क्या थी, स्मॉल अमाउंट में इफेक्टिव होता है, ठीक है, फाइनली डिवाइडेड फॉर्म में इफेक्टिव होता है। थर्ड, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट या इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन को चेंज नहीं करता, अफेक्ट नहीं करता, बल्कि रिएक्शन को जल्दी से जल्दी इक्विलिब्रियम को अटेन करने में मदद करता है, ठीक है। फिजिबल नहीं होता जहाँ पे थर्मोडायनेमिकली कंडीशंस फिजिबल ना हो, रिएक्शन उनको कैटालाइज नहीं करता, कैटलिस्ट स्पेसिफिक इन एक्शन होता है, ठीक है। टेम्परेचर के साथ वेरी करती है कैटलिस्ट की एक्टिविटीज़, ठीक है। इसी तरह अगर हम some foreign substance as impurities अगर कैटलिस्ट के साथ ऐड कर दें तो वो कैटलिस्ट को क्या करती है, इनफेक्टिव करती है, उसे हम पॉइजनिंग ऑफ कैटलिस्ट कहते हैं। ये कुछ करेक्टरिस्टिक थे कैटलिस्ट के। इसमें से इन आठ करेक्टरिस्टिक में से पक्का एक शॉर्ट क्वेश्चन आता है रावलपिंडी बोर्ड में, ठीक है। इन आठ करेक्टरिस्टिक को पक्का रटना है, ठीक है। और इस चैप्टर में से तीन चार शॉर्ट क्वेश्चन पक्के आते हैं, एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है। Long question half life method वाला आ सकता है, अरेनियस इक्वेशन आ सकता है, ठीक है। Thank you. और कोलिजन फ्रिक्वेंसी वाला, collision theory, sorry collision theory, half life, Arrhenius equation, इन तुम तीनों में से पक्का लॉन्ग क्वेश्चन आता है। Thank you.